बर्फ का घनत्यु पानी से कम होने के कारा बर्फ पानी में तैरती है इसे आजम डिजिश्ट के सिधान से भी समझा जा सकता है इसमें बर्फ का एक बटे दस भाग पानी के उपर होता है और नौबटे दस भाग पानी के अंदर होता है तो इस तरह बरफ तैरती रहती है